श्री गनेशाय नमहा, नमस्कार दोस्तों! ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित हैं। चंदरमा मन का कारख है, हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते हैं, वो चंदरमा की स्तिदी लेकर आती हैं। और इस वज़े से चंद्रमा की position हमारे रोज की जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो आज का दिन आप के लिए बहु तरखी दिखाए देगी कारिक शेत्र में आपकी performance और अच्छी रहेगी आज सभी शेत्रों में काम करने वाले लोगों के लिए दिन मज़ेदा रहने वाला है सुबह से ही प्रसनता और उत्सा से भरे रहोगे बहुत ज्यादा energetic रहोगे साथ में success भी मिलती दिखाए दे रह है ये समय सेलिब्रेट करने का रहेगा हमें हमारे जीवन को रोद सेलिब्रेट करना चाहिए आपके परिवार के साथ आज आप अच्छा समय बिता सकते है परिवार के साथ कही vacation पर जा सकते है होटेलिंग करनी है या कही घूमने जाना है तो समय बहतरीन है इस दिन आपको अपने परिवार जनों की खुशी के लिए उन्हें आनदित करने के लिए उनके साथ समय बिताना जरूरी रहेगा इस दिन आप और आपके पार्टनर की बीच जो relation है वो और मजबूत बनेगे दामपत्ति जीवन के हिसाब से सारी परिस्तितिया अनुकुल है पुरानी बड़ी चीज भी इस दिन खरिच सकते है अगर परस्नल लाइफ की बात करें लव लाइफ के बात करें तो लव लाइफ के लिए भी ये दिन अच्छा है ये दिन आपके संबंदों को अगले स्तर पर पहुचाने के लिए बिलकुल सही रहेगा अगर आप सिंगल है तो किसी के साथ सम्मन जोड सकते है और अगर आप पहले से ही किसी से जुड़े हुए है तो शादी के लिए प्रस्ताव रख सकते है आपके माता पिता के सामने शादी के लिए प्रस्ताव रखना है तो सफलता मिल सकती है समय हर तरह से अनुकुल रहेगा इस वक्त कोई नया व्यक् आपके भविश्य के लिए अनुकुल है स्टुडन्स के लिए भी ये समय शुब रहेगा पढ़ाई में कॉंसंट्रेट कर पाओगे इस समय विद्या ग्रहन करना आपके लिए आसान नजरा रहा है भागे का साथ और आपका परिश्रम आपके लिए रंग लिकर आएगा इस समय में आप मेहनती रहोगे और लगन के साथ काम करोगे भागे भी साथ दे रहा है तो सफलता आपको जरूर मिलेगी अगर स्वास्ति की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो स्वास्ते के लिए भी समय अनुकुल है, आपके डायेट में प्रोटीन से भरे बादाम का प्रयोग जरूर करना चाहिए, रोज दूद का सेवन करें, ये प्रोटीन से भरी चीजे आपको अंदर से और बाहर से काफी स्टॉंग बनाएगी, तेल, शक्कर, चाय, काफी, इ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जो लोग बीमार है, उन्हें इन चीजों से दूर ही रहना चाहिए, तो दोस्तो खान पान अच्छा रखे, सुबह का टहलना जारी रखे, इस दिन आरेंज रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा, और 9 अंक इस द पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस्तो, व्यक्ति को अपने जीवन में सफ प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है, जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है, और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वजह से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वजह से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेक देते है, कही पर भी उतार देते है, कुछ-कुछ लोग तो घर के उस्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम मे नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सी फूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपक के घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है, और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं, उसमे आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अगर जाला है, तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है, जी हाँ वो अशुब माना जाता है, घर में मकडी का जाला होना अशुब है, इस से आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमा भी ला सकते है, धन ला सकते है, मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाए, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद